एक बार की बात है, एक लड़की थी जिसका नाम रिया था। रिया को प्रकृति बहुत पसंद थी और खासकर पीले फूलों को। एक दिन उसे अपने घर के पास एक खेत मिला जिसमें चमकते हुए पीले फूल खिले हुए थे। ये फूल बिल्कुल साधारण नहीं थे, ये जादुई थे। जब रिया ने इन फूलों को छुआ तो उसने एक अद्भुत एहसास महसूस किया। उसे ऐसा लगा कि वह एक परिलोक में है। फूलों ने उसे गाते हुए पक्षियों और बहती हुई नदियों के बारे में बताया। उन्होंने उसे दुनिया की सुंदरता और आश्चर्यों के बारे में सिखाया। रिया अक्सर फूलों से बात करने के लिए खेत में आती थी। उसने उन्हें अपने सपनों और इच्छाओं के बारे में बताया। फूल हमेशा उसे सुनते थे और उसे सलाह देते थे। उन्होंने उसे दयालु, ईमानदार और बहादुर बनना सिखाया। एक दिन रिया को एक मुश्किल समस्या का सामना करना पड़ा। वह बहुत दुखी और निराश थी। वह नहीं जानती थी कि क्या करना चाहिए। वह फूलों के पास गई और उनसे मदद मांगी। फूलों ने उसे धीरे से बताया कि हर समस्या का समाधान होता है। उन्होंने उसे हिम्मत और धैर्य रखने को कहा। उन्होंने उसे सपने देखने और कभी हार न मानने को कहा। रिया ने फूलों की बातों को ध्यान से सुना। उसने महसूस किया कि वह अब अकेली नहीं थी। उसके पास जादुई फूलों का साथ था जो उसकी मदद करने के लिए हमेशा तैयार थे। रिया ने अपनी समस्याओं का सामना करने का साहस पाया। वह धीरे धीरे आगे बढ़ी और अंत में समाधान ढूंढ लिया। वह फूलों को धन्यवाद देने के लिए खेत में वापस गई। रिया हमेशा जादुई पीले फूलों को याद रखती थी। उसने सीखा कि दुनिया में जादू मौजूद है और हमें केवल उसे देखने की जरूरत है। वह जानती थी कि वह हमेशा फूलों से सलाह और आराम पा सकती है।